इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जब आप IMO को open करते हैं तो यहां पर एक option आता है missed IMO calls और यहां पर turn on को option आता है notification की settings में मैं बता दू यह कहां होता है सबसे पहले आप यहां पर click करें profile के option पर और इसके बाद settings के option पर जाएं यहां notification पर click करें यहां पर आप देख सकते हैं missed IMO calls यानि अगर ऐसी call कोई आपको call करता है और आपसे वो call miss हो गई है आपने वो call उठाई नहीं है देखी नहीं है तो अब आपको उसका notification आजाएगा कि यह calls आपने receive नहीं की थी यह calls आपने उठाई नहीं थी यह call आपसे miss हो गई थी तो turn on कर यहां पर set करके enable notification कर दें यहां से notifications को on कर दें यह सारी notification यहां पर allow रहनी चाहिए ठीक है और यहां पर यह तो already on है ठीक है icon badges को यहां पर on रखिए यहां पर let app allow in backgrounds इसे भी आप allow कर दीजिए ठीक है मैं इसे allow ने का robot आप allow कीजिए नहीं तो battery battery जो battery saver होता है वो बन करतेता है IMO को background में ठीक है और इसे भी आप जैसे मैंने बोला वहां अंदर जाके on कर ले एड़ इसके बाद appear over other apps इस permission को भी आप यहां से click करके allow कर ले तो कोई भी call आएगी तो आपको सामने दिख जाएगी बहुत बार call आती है लेकिन आप offline होते है तो इस पे आप यह on कर ले बस ठीक है यह कर लिया आपने तो फिर कोई भी call आपसे miss नहीं होगी उम्मीद करता है आप समझ गया हो को वीडियो पसंद आई हो तो टेक्स दोर को सब्सक्राइब जरू कर दें